साथियों, डेली करंट अफेयर्स के इस शो में आप सभी का स्वागत करते हैं। आज के इस वीडियो में 30 जून का जितना भी महत्वपूर्ण हमारा करंट अफेयर्स बन सकता है उसको यहाँ पर हम डिस्कस करने वाले हैं। तो वीडियो में जो है आप लास्ट तक बने रहिएगा। यह वीडियो आपकी आने वाली सभी एग्जाम्स के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि इस वीडियो में 30 जून के वह इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जिनके की एग्जाम में आने की अधिकांश संभावना आपके यहाँ पर बनती है उसको यहाँ पर हमने इंक्लूड किया है। तो वीडियो में वीडियो को जो है लास्ट तक बात जरूर करिएगा। साथ ही अगर इस वीडियो की अगर आप PDF चाहते हैं तो उसके लिए आप हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं आज के इस वीडियो के। सबसे पहले यहाँ पर आपका मोटिवेशनल थॉट जो कि आपको ऊर्जावान यहाँ पर बनाएगा और दिन भर आपको पढ़ने के लिए प्रेरित करेगा। तो आज का हमारा मोटिवेशनल थॉट है कि पानी को बर्फ में बदलने में वक्त लगता है, ढले हुए सूरज को निकलने में वक्त लगता है, थोड़ा धीरज रख, थोड़ा और जोर लगाता रह, किस्मत के जंग लगे दरवाजे को खुले खुलने में वक्त लगता है। तो अगर आपकी मेहनत जारी है अपनी मंजिल को पाने के लिए, अपने लक्ष्य को पाने के लिए, तो जो किस्मत है, जो भाग्य है, वह कभी भी जो है आपके आड़ में यहाँ पर नहीं आएगी। वो कहा जाता है ना कि जो है अपनी किस्मत पर, अपने भाग्य पर जो है भरोसा नहीं करना चाहिए। हमें हमें हमारी जो मेहनत होती है उस पर जो है हमें भरोसा करना चाहिए और मेहनत हमें इतनी यहाँ पर करनी चाहिए कि एक ना एक दिन उस मेहनत के बलबूते पर जो है हम हमारी मंजिल, हमारे लक्ष्य तक पहुँच जाए। तो दोस्तों यह था हमारा आज का मोटिवेशनल थॉट। चलिए इस थॉट के साथ शुरुआत करते हैं आज के इस वीडियो की। दोस्तों आज का क्वेश्चन है कि केंद्रीय मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह संयुक्त राष्ट्र महासागर सम्मेलन 2022 में भाग लेंगे। तो क्वेश्चन है कि संयुक्त राष्ट्र महासागर सम्मेलन 2022 का आयोजन कहाँ किया जा रहा है? तो राइट आंसर आपका इसका बनता है ऑप्शन डी। यहाँ पर हमारा राइट आंसर बनता है लिस्बन, पुर्तगाल में इसका आयोजन आपका किया जा रहा है। देख लेते हैं इससे जुड़ी जानकारी। तो इसका जो है आयोजन कहाँ हो रहा है? लिस्बन, पुर्तगाल में इसका आयोजन हो रहा है। और भारत के जो आपके राज्य मंत्री है जिनका नाम है डॉक्टर जितेंद्र सिंह, वह जो है इसमें आपके भाग लेंगे। लक्ष्य चौदह के कार्यान्वयन के लिए विज्ञान और नवाचार पर आधारित महासागर कार्रवाई को बढ़ाने के विषय पर यह सम्मेलन की मुख्य जो है प्रस्तुति भी आपकी यहाँ पर देंगे। तो हमारे लिए इतना इंपॉर्टेंट बनता है कि संयुक्त राष्ट्र महासागर सम्मेलन 2022 का आयोजन कहाँ पर हो रहा है? लिस्बन, पुर्तगाल में। और हमारे भारत की ओर से इसमें कौन हिस्सा ले रहा है? तो जितेंद्र सिंह। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन देखते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो है यह अपने आप में यहाँ पर है। क्वेश्चन है कि हाल ही में 200 मीटर दौड़ में तीसरी सबसे तेज भारतीय महिला धावक आपकी कौन बनी है? तो इसका जो है आपका यहाँ पर राइट आंसर बनता है ऑप्शन सी धन लक्ष्मी जो है हमारा यहाँ पर राइट आंसर बनता है। हाल ही में 200 मीटर दौड़ में जो धन लक्ष्मी है भारत की जो है तीसरी सबसे तेज महिला धावक आपके यहाँ पर बनी है। देख लेते हैं इनसे जुड़ी कुछ महत्वपूर्ण जानकारी।
तो धन धन लक्ष्मी ने कोसानोव मेमोरियल एथलेटिक्स मीट में 200 मीटर की दौड़ में स्वर्ण पदक स्वर्ण जीतने के लिए अब तक का अपना सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन किया है। धन लक्ष्मी ने यह दूरी यानी कि 200 मीटर की जो दूरी है बाईस पॉइंट एट नाइन सेकेंड में तय करते हुए अपने करियर का सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन किया है और इसी के साथ भारत की सबसे तेज तीसरी महिला धावक ये आपके यहाँ पर बन गई है। तो यहाँ पर जो है हमारे मन में एक क्वेश्चन उठता है कि यह आपकी तीसरी बनी है तो पहले और दूसरे स्थान पर आपके कौन से है। तो बात करें दूसरे स्थान पर है हिमा दास, जिनका नाम आप सभी लोगों ने सुन रखा होगा। यह जो है आपके भारत की दूसरी सबसे तेज धावक है महिलाओं में और इन्होंने जो है 200 मीटर दूरी जो है कितने समय में तय की थी तो बाईस दशमलव आठ आठ में जो है इन्होंने यह पूरी की थी। वहीं इस इनसे पहले राष्ट्रीय रिकॉर्ड जो है सरस्वती साहा के नाम जो है आपका यहाँ पर था और यहाँ पर है और इन्होंने बाईस दशमलव आठ दो सेकेंड में जो है 200 मीटर दौड़ आपके यहाँ पर कंप्लीट की थी। तो देखिए यहाँ पर यहाँ पर जो है आपसे यह भी पूछ सकते हैं पहले स्थान पर कौन है, दूसरे स्थान पर कौन है और तीसरे स्थान पर कौन है। तो अगर बात करें कि 200 मीटर दौड़ में सबसे तेज भारतीय महिला धावक कौन है तो उनका नाम है सरस्वती साहा। दूसरे नंबर पर आपके आती है हिमा दास और तीसरे पर आते हैं आपके धन लक्ष्मी। तो यह तीनों के तीनों हमारे लिए यहाँ पर इंपॉर्टेंट बन जाता है। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन यहाँ पर हम डिस्कस कर लेते हैं। क्वेश्चन है कि राष्ट्रीय कार्य दिवसों के लिए राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस कब मनाया जाता है। चार ऑप्शन है, 27 जून को, 28 जून को, 29 जून को या फिर 30 जून को। तो दोस्तों ऑप्शन सी जो है यहाँ पर राइट आंसर बनता है। प्रतिवर्ष 29 जून को राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस हमारे द्वारा मनाया जाता है। तो इसको जो है मनाने का उद्देश्य क्या है, तो जो प्रोफेसर थे आपके इसके सांख्यिकी और आर्थिक नियोजन के क्षेत्र में प्रोफेसर प्रशांत चंद्र महालनोबिस, जिन्हें कि पीसी महालनोबिस के नाम से भी जाना जाता है, इनके द्वारा किए गए उल्लेखनीय योगदान की मान्यता में भारत सरकार ने प्रत्येक वर्ष 29 जून को उनकी जयंती के अवसर पर विशेष श्रेणी में सांख्यिकी दिवस के रूप में नामित किया है। तो प्रतिवर्ष कब मनाते हैं सांख्यिकी दिवस? 29 जून को आपका मनाया जाता है। क्यों मनाया जाता है? पीसी महालनोबिस के इस क्षेत्र में जो उनके योगदान दिए गए हैं उनको याद करने के लिए प्रतिवर्ष 29 जून को यह दिवस हम मनाते हैं। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन है कि हाल ही में किस राज्य में स्थित मेनार पक्षी गांव को आर्द्र भूमि क्षेत्र घोषित किया गया है। चार ऑप्शन है यहाँ पर, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, राजस्थान या मणिपुर। तो दोस्तों राइट आंसर आपका बनता है ऑप्शन सी राजस्थान हमारा यहाँ पर राइट आंसर बन जाता है। चलिए दोस्तों देख लेते हैं इससे जुड़े कुछ महत्वपूर्ण जानकारी। तो विभिन्न संरक्षण प्रयासों के बाद पक्षी गांव के रूप में मान्यता प्राप्त उदयपुर जिले के मेनार गांव को राजस्थान की नई आर्द्र भूमि के रूप में अधिसूचित किया जाना तय किया गया है। मेनार गांव की दो झीलें ब्रह्मा और धंध हर वर्ष बड़ी संख्या में प्रवासी पक्षियों की मेजबानी करती है।
तो देखिए दोस्तों यहाँ से किस प्रकार से क्वेश्चन बनेगा, यह जो क्वेश्चन यहाँ पर बनाया गया उसी प्रकार से बनेगा, क्योंकि आर्द्रभूमि क्षेत्र जो है इनको आपका घोषित किया गया है। किसको किया गया है? तो मेनार पक्षी गांव को जो है आर्द्रभूमि क्षेत्र आपका घोषित किया गया है। और यह जो है आपका कहाँ पर स्थित है? तो यह जो है आपका मध्य प्रदेश, सॉरी हमारे भारत के राजस्थान राज्य में स्थित है। तो आर्द्रभूमि में शामिल हुआ है, तो यह क्वेश्चन हमारे लिए यहाँ पर इंपॉर्टेंट बन जाता है। राजस्थान की बात करें, यहाँ के जो आपके मुख्यमंत्री है उनका नाम है आपका अशोक गहलोत है। यहाँ के अगर हम बात करें कि राज्यपाल कौन है तो कलराज मिश्र है यहाँ के राज्यपाल है। सरिस्का राष्ट्रीय उद्यान, केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान, रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान आपको राजस्थान में ही देखने को मिलेगा। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन यहाँ पर हम डिस्कस कर लेते हैं। उससे पहले हाल ही में कुछ टाइगर रिजर्व से जुड़ी कुछ जानकारी भी यहाँ पर हम डिस्कस कर लेते हैं। तो अगर आपसे पूछा जाए कि हाल ही में रामगढ़ विषधारी अभ्यारण्य को भारत का बावनवां टाइगर रिजर्व के रूप में अधिसूचित किया गया, तो यह जो आपका रामगढ़ विषधारी अभ्यारण्य है यह कहाँ पर स्थित है? तो यह राजस्थान में आपका स्थित है। अगला क्वेश्चन बनेगा कि हाल ही में किस टाइगर रिजर्व को बाघों की आबादी को दुगना करने के लिए two into two into two T into two पुरस्कार दो हज़ार बाईस जो है आपका दिया गया, तो यह सत्यमंगलम टाइगर रिजर्व को आपका प्रदान किया गया। अगला क्वेश्चन बनेगा, राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण द्वारा किसे भारत का तिरपनवां टाइगर रिजर्व बनाने का प्रस्ताव रखा गया? तो राइट आंसर आपका बनता है छत्तीसगढ़ का जो गुरु गुरु घासीदास राष्ट्रीय उद्यान है उसको भारत का तिरपनवां टाइगर रिजर्व बनाने का जो प्रस्ताव है राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण के द्वारा आपका हाल ही में रखा गया है। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन है कि अंडर ट्वेंटी थ्री एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप में किसने कांस्य पदक जीता है? चार ऑप्शन है, बजरंग पुनिया, दीपक पुनिया, साथ ही आपका अजीब अजीब वेक या इनमें से कोई नहीं। तो राइट आंसर आपका यहाँ पर बनता है ऑप्शन बी दीपक पुनिया के द्वारा अंडर ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप में इन्होंने कांस्य पदक जीता है। देख लेते हैं इनसे जुड़ी जानकारी। तो यहाँ पर जो है इनके द्वारा आपका कांस्य पदक जीता गया है। किर्गिस्तान में जो है इसका आयोजन आपका किया गया था। और फ्री स्टाइल वर्ग में कजाकिस्तान के मकसात सेतीबोल्डी को हराकर इन्होंने यहाँ पर आपका कांस्य पदक जो है जीता है। और यह जो आपकी विश्व चैंपियनशिप हुई थी उनमें जो है इन्होंने रजत पदक जीता था। और हाल ही में जो एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप हुई है यहाँ पर इन्होंने कांस्य पदक जीता है। तो इनमें जो है आपको कंफ्यूजन नहीं होना है, क्योंकि देखिए जैसे ही आप इसकी डिटेल यहाँ पर पढ़ेंगे तो आप बोलेंगे कि सर इसकी डिटेल में तो आपने क्या है रजत पदक लिखा है, लेकिन उसको ध्यान से पढ़िएगा। इसके डिस्क्रिप्शन इसका जो विवरण है उसमें क्या लिखा है कि विश्व चैंपियनशिप के रजत पदक विजेता, यानी कि जो विश्व चैंपियनशिप हुई थी आपकी कुश्ती की उसमें इन्होंने रजत पदक जीता था, लेकिन जो एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप हुई है इसमें इन्होंने कांस्य पदक जीता है। तो दोनों में आप कंफ्यूजन मत होना। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन यहाँ पर हमारा डिस्कस कर लेते हैं कि अंतर्राष्ट्रीय भारोत्तोलन महासंघ के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है। तो राइट आंसर आपका यहाँ पर बनता है मोहम्मद जलूत को हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय भारोत्तोलन महासंघ के अध्यक्ष नियुक्त किया गया है।
तो मानना है, ये किसका मानना है यहाँ पर, तो इंटरनेशनल वेट लिफ्टिंग फेडरेशन का मानना है कि खेल की संस्कृति और नेतृत्व को बढ़ाने में पर्याप्त प्रगति हुई है। अल्बानिया से एक प्रेस विज्ञप्ति के अनुसार मोहम्मद जलूक को जलूत को संगठन के अध्यक्ष के रूप में चुना गया है। साथ ही ग्यारह अतिरिक्त नए सदस्यों को इसके कार्यकारी बोर्ड में जीता जो है आपका जोड़ा गया है। तो अंतर्राष्ट्रीय भारोत्तोलन महासंघ के अध्यक्ष किसे बनाया है, तो आपका मोहम्मद जलूत को बनाया है। ऑप्शन फर्स्ट हमारा यहाँ पर राइट आंसर बनता है। अगला क्वेश्चन है कि हाल ही में वस्तु एवं सेवा कर परिषद की सैंतालीसवीं बैठक कहां आयोजित की जा रही है? चार ऑप्शन है नई दिल्ली, श्रीनगर, चंडीगढ़ या हरियाणा। तो दोस्तों राइट आंसर आपका बनता है ऑप्शन सी चंडीगढ़ में हाल ही में जीएसटी की जो सैंतालीसवीं बैठक है उसका आयोजन किया जा रहा है। इसकी अध्यक्षता किसके द्वारा की जा रही है, तो जो हमारे भारत के वित्त मंत्री है निर्मला सीतारमण जी, उनके द्वारा इसकी अध्यक्षता आपकी की जा रही है। और कहाँ पर आयोजन हो रहा है, तो इसका आयोजन आपका चंडीगढ़ में हो रहा है। तो यह भी हमारे लिए इंपॉर्टेंट बन जाता है। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन देखते हैं कि हाल ही में भारतीय सार्वजनिक क्षेत्रों के उपक्रम के जनक का निधन हो गया है, उनका नाम क्या था? राइट आंसर बनता है ऑप्शन है वी कृष्णमूर्ति, जिन्हें कि भारतीय सार्वजनिक क्षेत्र के उपक्रमों का जनक माना जाता है, उनका हाल ही में निधन हो गया है। देख लेते हैं इनसे जुड़ी कुछ महत्वपूर्ण जानकारी। तो भारत हेवी इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड यानी कि भेल, स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया यानी कि सेल और मारुति उद्योग जिसे कि आप मारुति सुजुकी जैसा सार्वजनिक क्षेत्र के उपक्रमों के पूर्व अध्यक्ष डॉक्टर वी कृष्णमूर्ति का निधन हो गया है। भारत सरकार के उद्योग सचिव, योजना आयोग के सदस्य और कई अन्य प्रधानमंत्री प्रधानमंत्री समितियों के रूप में जो है इन्होंने यहाँ पर काम किया है। तो सीधा सीधा क्वेश्चन आएगा कि सार्वजनिक क्षेत्र के उपक्रमों के जनक का निधन हो गया है, नाम क्या है उनका? वी कृष्णमूर्ति। तो यह भी दोस्तों हमारे लिए इंपॉर्टेंट यहाँ पर बनता है। अगला क्वेश्चन है कि हाल ही में किस भारतीय पूर्व हॉकी खिलाड़ी और ओलंपिक पदक विजेता का पिचहत्तर वर्ष की आयु में निधन हो गया है? चार ऑप्शन है राजपाल सिंह, अजितपाल सिंह, वरिंदर सिंह या हरदयाल सिंह। तो दोस्तों राइट आंसर बनता है ऑप्शन सी, हाल ही में आपका है आपके हैं वरिंदर सिंह, इनका जो है आपका निधन हो गया है, जो कि भारत के पूर्व हॉकी खिलाड़ी और ओलंपिक पदक विजेता है। देख लेते हैं इनसे जुड़ी जो है कुछ महत्वपूर्ण जानकारी। तो यहाँ पर जो है आपका रिपीट हो गया है, इतना ही हमें यहाँ पर याद रखना है कि भारतीय पूर्व हॉकी खिलाड़ी और ओलंपिक पदक विजेता जिनका नाम है वरिंदर सिंह, इनका हाल ही में आपका निधन हुआ है। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन यहाँ पर हम देख लेते हैं कि हाल ही में गुजरात में खेल मंत्रियों के दो दिन के राष्ट्रीय सम्मेलन का उद्घाटन किसने किया है? चार ऑप्शन है मुख्तार अब्बास नकवी, रामचंद्र प्रसाद, नारायण तातू राणे या अनुराग ठाकुर। तो दोस्तों राइट आंसर आपका बनता है ऑप्शन डी अनुराग ठाकुर, जो कि वर्तमान में भारत के खेल मंत्री है, इनके द्वारा गुजरात में खेल मंत्रियों के दो दिन के राष्ट्रीय सम्मेलन का उद्घाटन आपका किया गया है। तो गुजरात के केवड़िया में केंद्रीय युवा कार्यक्रम एवं खेल मंत्री अनुराग सिंह ठाकुर ने दो दिवसीय राष्ट्रीय सम्मेलन का शुभारंभ किया। इस सम्मेलन में राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों के जो खेल मंत्री है वह आपके इसमें हिस्सा लेंगे, साथ ही जो सचिव है वह भी इसमें हिस्सा लेंगे। उद्घाटन समारोह के मौके पर अनुराग ठाकुर सम्मेलन में उपस्थित हुए और लोगों को इन्होंने यहाँ पर संबोधित किया, जैसा कि हर एक सम्मेलन में जो मंत्री उपस्थित होते हैं उनके द्वारा किया जाता है। तो यह थी इससे जुड़ी कुछ महत्वपूर्ण जानकारी। चलिए दोस्तों, कल के Current Affairs का यहाँ पर एक बार हम क्विक रिवीजन कर लेते हैं। पहला क्वेश्चन है कि केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड यानी कि सीबीडीटी के नए अध्यक्ष किसे नियुक्त किया है? तो राइट आंसर आपका जो है यहाँ पर बनता है नितिन गुप्ता को हाल ही में केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड का अध्यक्ष आपका नियुक्त किया गया है। बात करें कि सीबीडीटी की स्थापना कब होती है, उन्नीस सौ तिरसठ में इसकी स्थापना होती है। इसका मुख्यालय कहाँ पर है? न्यू दिल्ली में इसका जो है आपका मुख्यालय है। और किस मंत्रालय के अधीनस्थ जो है यह आपका कार्य करता है? तो वित्त मंत्रालय के अधीन होकर यह आपका कार्य करता है। चलिए दोस्तों, अगला क्वेश्चन यहाँ पर हमारा देख लेते हैं कि मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह जी चौहान ने नशा मुक्ति का अभियान के तहत नशा मुक्त गांवों को विशेष रूप से कितने रुपए के पुरस्कार प्रदान किए जाने की घोषणा की है? तो जो नशा मुक्त पंचायतें होगी इस अभियान के तहत उनको दो लाख रुपए की राशि आपके यहाँ पर प्रदान की जाएगी। तो दोस्तों ऑप्शन है यहाँ पर हमारा राइट आंसर बन, बनता है। चलिए दोस्तों, अगला क्वेश्चन यहाँ पर देख लेते हैं कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी किस देश में आयोजित ग्रुप ऑफ सेवन यानी जी सेवन के शिखर सम्मेलन में उपस्थित हुए। तो जो जी सेवन है इसका आयोजन आपका कहाँ पर हो रहा, हो रहा है? इसका जो शिखर सम्मेलन है उसका आयोजन आपका कहाँ पर हो रहा है? तो इसका आयोजन आपका जर्मनी में हो रहा है। तो ऑप्शन है यहाँ पर हमारा राइट आंसर बनता है। अगला क्वेश्चन है, भारतीय वायुसेना ने किस देश की वायुसेना के साथ सामरिक नेतृत्व कार्यक्रम में भाग लेगी? तो दोस्तों राइट आंसर जो है आपका यहाँ पर बनता है ऑप्शन है मिस्र के साथ भारतीय वायुसेना जो है सामरिक नेतृत्व कार्यक्रम में आपके भाग लेगी। अगला क्वेश्चन है, टाटा पावर ने भारत की सबसे बड़ी सोलर परियोजना की शुरुआत किस राज्य में की है? तो राइट आंसर जो है आपका यहाँ पर बनता है, इसकी जो शुरुआत है केरल राज्य में आपकी की गई है। साथ ही दोस्तों यहाँ पर आपकी जानकारी के लिए बता दें कि अगर आप मध्य प्रदेश है जिला न्यायालय सहायक ग्रेड थ्री एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं या फिर स्टेनो मुख्य परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो आप लोगों के लिए हमारी ऐप Success With You पर बहुत ही शानदार डिक्टेशन कोर्स है। साथ ही दो हज़ार पंद्रह और सत्रह में बोली गई जो डिक्टेशन थी उसकी PDF भी हमारे यहाँ पर उपलब्ध है। तो अगर आप इस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आप हमारा ऐप डाउनलोड कर सकते हैं। साथ ही अगर आप सीपीसीटी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो उसके संपूर्ण नोट्स, साथ ही उससे जुड़ी हुई टेस्ट सीरीज हमारी इस ऐप पर आपके आपके लिए उपलब्ध है। तो इन दोनों परीक्षाओं में अगर आप सफल होना चाहते हैं और अपनी मेहनत को और आगे यहाँ पर बढ़ाना चाहते हैं तो इसके लिए आप हमारा app Success with You download कर सकते हैं। उसकी लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगी। साथ ही प्ले स्टोर पर आप Success With You search करके भी इसको डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए दोस्तों, अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं कि भारतीय महिला डिस्कस थ्रोअर नवजीत ढिल्लों ने कजाकिस्तान के अल्माटी में हो रहे कोसानो मेमोरियल 2022 एथलेटिक्स मीट में कौन सा पदक जीता है? तो इनके द्वारा यहाँ पर आपका स्वर्ण पदक जीता गया। ऑप्शन है राइट आंसर बनता है। अगला है कि केम्पेगौड़ा इंटरनेशनल अवार्ड के लिए हाल ही में किन व्यक्तियों को चुना गया? तो ऑप्शन डी उपरोक्त सभी यहाँ पर राइट आंसर बनता है। एस एम कृष्णा, प्रकाश पादुकोण और नारायण मूर्ति, इन्हें तीनों को हाल ही में केम्पेगौड़ा इंटरनेशनल अवार्ड के लिए आपका चुना गया। और 27 जून को जो हमारे कर्नाटक के जो मुख्यमंत्री है बसवराज बोम्मई, उनके द्वारा इनको सम्मानित भी आपका किया जा चुका है। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन जो है यहाँ पर देख लेते हैं कि गरीब कल्याण रोजगार अभियान योजना ने 20 जून 2022 को दो साल पूरे किए हैं, तो इस योजना का नोडल मंत्रालय कौन सा है? तो राइट आंसर आपका बनता है ग्रामीण विकास मंत्रालय इस योजना का जो है आपका नोडल मंत्रालय है। अगला क्वेश्चन था कि अबूबाची का मेला 2022 में किस राज्य में आयोजित किया जा रहा है? तो राइट आंसर आपका बनता है इसका आयोजन असम में आपका किया जा रहा है। और असम में भी कहाँ पर? तो यहाँ पर कामा कामाख्या देवी का जो मंदिर है वहां पर इसका आयोजन आपका किया जा रहा है। क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में आपका पूछा जा चुका है। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन देखते हैं कि अत्याचार के पीड़ितों के समर्थन में संयुक्त राष्ट्र द्वारा मान्यता प्राप्त अंतर्राष्ट्रीय दिवस विश्व स्तर पर कब मनाया जाता है? तो राइट आंसर आपका बनता है प्रतिवर्ष 26 जून को यह आपका मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर दोस्तों हम डिस्कस कर लेते हैं जो कि कल आपसे पूछा था, वह था कि मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह जी चौहान ने नशा मुक्ति का अभियान के तहत नशा मुक्त गांव को विशेष रूप से कितने रुपए का पुरस्कार प्रदान करने की घोषणा की है? तो राइट आंसर आपका बनता है ऑप्शन है दो लाख रुपए उनके द्वारा यहाँ पर देने की घोषणा की है। और इसका राइट आंसर यहाँ पर शुभम श्रीवास्तव जी के द्वारा इसका राइट आंसर यहाँ पर दिया गया। तो इसी प्रकार आप जो है आंसर यहाँ पर देते रहिए ताकि हमें भी पता चले कि हमारे जो व्यूअर्स है हमारे वीडियो को कितना जो है कितने समय तक वॉच करते हैं, लास्ट तक देखते हैं अथवा नहीं देखते हैं। साथ ही उस क्वेश्चन का जो हम पूछते हैं उसका आंसर दे पाते हैं नहीं। देखिए ये जो क्वेश्चन पूछा जाता है इसका आंसर आप तभी दे पाएंगे जब आप इस वीडियो को ध्यान से देखेंगे, क्योंकि इसी वीडियो में से ये जो है आपका क्वेश्चन बनाया जाता है और सबसे लास्ट में आपसे पूछा जाता है। तो दोस्तों आज का क्वेश्चन है जिसका जवाब आपको हमें यहाँ पर कमेंट करके बताना है। क्वेश्चन है कि हाल ही में 200 मीटर दौड़ में तीसरी सबसे तेज भारतीय महिला धावक कौन बनी है? तो राइट आंसर आपका यहाँ पर जो भी बनता हो आप सभी को हमें कमेंट करके बताना है। तो दोस्तों यह था हमारे आज के करंट अफेयर्स का सेशन। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा, साथ ही वीडियो को अधिक से अधिक लोगों तक शेयर करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा और अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करिएगा, बेल नोटिफिकेशन को प्रेस करके रखिएगा ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो इसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच जाए। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।